में ऑयल मील एक्सपोर्ट में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अगस्त में ऑयल मील एक्सपोर्ट इकहत्तर फीसद बढ़कर दो लाख बयासी हजार टन पर पहुँच गया है। अप्रैल अगस्त 2022 की अवधि में देश से होने वाला ऑयल मील एक्सपोर्ट 40 फीसदी बढ़ा है। जानकारों का कहना है कि देश में ऑयल मिल की कीमतें कम होने से एक्सपोर्ट में बढ़ोतरी हुई है। दरअसल इस अवधि में रैपसीड मील के एक्सपोर्ट में सबसे ज्यादा बढ़ोतरी देखने को मिली है, जबकि सोयाबीन मील एक्सपोर्ट पाँच महीने के सबसे निचले स्तर पर फिसल गया है। वहीं राइस ब्रान की पेराई भी घटकर दो लाख दस हजार टन पर आ पहुँची है, जबकि अगस्त महीने में कैस्टर मील का एक्सपोर्ट बढ़कर एक लाख उनतीस हजार टन पर पहुँच गया था। देश से ऑयल मील का एक्सपोर्ट किन देशों में सबसे ज्यादा है, इस पर आइए नजर डालते हैं। सबसे पहले बात करें वियतनाम और फिर थाईलैंड। पहले वियतनाम का नंबर आता है तो उसके बाद थाईलैंड का नंबर आता है और सबसे पहला नंबर साउथ कोरिया का है। ऑयल मिल के एक्सपोर्ट आंकड़ों पर नजर डालें तो अगस्त 2022 में देश से होने वाला ऑयल मिल का एक्सपोर्ट दो लाख बयासी हजार टन रहा, जबकि अगस्त 2021 में एक लाख पैंसठ हजार टन ऑयल मिल का एक्सपोर्ट किया गया था। अप्रैल से अगस्त 2022 की अवधि में देश से ऑयल मिल का एक्सपोर्ट पंद्रह लाख इकतीस हजार टन पर रहा था, जबकि अप्रैल से अगस्त 2021 की अवधि में देश में ऑयल मिल का एक्सपोर्ट दस लाख बानवे हजार टन देखने को मिला था। वहीं अगस्त 2022 में देश से एक लाख आठ हजार टन सोया मील का भी एक्सपोर्ट हुआ, जबकि अगस्त 2021 में एक लाख छप्पन हजार टन सोया मील का एक्सपोर्ट देखने को मिला था। वहीं अगस्त 2022 में देश में दो लाख ग्यारह हजार टन राइस ब्रान की पेराई हुई, जबकि अगस्त में दो लाख छियासठ हजार टन राइस ब्रान की प्राइस 2021 में देखने को मिली थी। वहीं कैस्टर मील एक्सपोर्ट के आंकड़ों पर नजर डालें तो अगस्त में 2022 में देश में एक लाख उनतीस हजार टन कैस्टर मील का एक्सपोर्ट किया गया, जबकि अगस्त 2021 में देश से एक लाख सत्ताईस हजार टन कैस्टर मील का एक्सपोर्ट देखने को मिला था। Bureau report, market times TV.